सारी कोशिश कर लो, लेकिन आएगा तो आएगा तो।
हम आज नरेंद्र मोदी को हराने जा रहे हैं और हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान में अंडर करंट है और BJP हारने जा रही है।
गांव गांव है, शहर शहर है। भारत माता की संतानों के खून के हर कतरे का बराबर हिसाब लेने के लिए ही देश ने मुझे बिठाया है।
आने वाला दिन में तो बोलना है कि मोदी बाबू का सरकार को एक्सपायरी डेट हो गया है।
चुनाव जब आई है तो वैकेंसी आई है। 4 साल से हम लोग पूरा ये बैठे हुए हैं, 4 साल से कोई पूरे तैयारी करके बैठे हुए हैं।
4 साल से वैकेंसी नहीं।
गलत बात, वैकेंसी किस फील्ड में नहीं आ रही है इनसे ये पूछिए। पहली बात, जो पढ़ेंगे नहीं वो नौकरी कहाँ से लेंगे?
नरेंद्र मोदी मुझ पे दबाव नहीं डाल सकता है।
जब कोई अभियान जनता का अभियान बनता है, कोई ताकत उसे डिगा नहीं सकती, कोई ताकत उसे हटा नहीं सकती, कोई ताकत उसे झुका नहीं सकती।
19 June 2008 Bhattal sector, 30 August Sharda sector, 6 January Sawanpatra check post.
पहले उपेक्षा, बाद में विरोध, और अब हमने भी किया था मीटू मीटू।
BJP बुरी तरह से हारने वाली है उत्तर प्रदेश।
प्रियंका जी यूपी की राजनीति को इतना समझ चुकी होगी।
मोदी है तो मुमकिन है।
नमस्कार, मैं हूं श्वेता सिंह। देश भर में एक ही आवाज बार बार गूंज रही है, अब की बार किसकी सरकार? क्योंकि पहले चरण के चुनावों से लेकर अब तक केवल दो आवाजें सुनाई दी हैं। पहला, मोदी हटाओ देश बचाओ। दूसरी आवाज, मोदी है तो मुमकिन है। इन दो आवाजों के बीच हम देश की सियासत पर पेश कर रहे हैं जनता की आवाज का श्वेत पत्र। हुंकार भी मोदी, ललकार भी मोदी।
आर्मी नरेंद्र मोदी जी की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है। नरेंद्र मोदी जी सोचते हैं कि हिंदुस्तान की सेना, हिंदुस्तान की एयरफोर्स, हिंदुस्तान की नेवी उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी है।
Congress अब दावा कर रही है कि उसने तो 6-6 बार सर्जिकल स्ट्राइक की थी। भाई ये कैसी स्ट्राइक थी जिसके बारे में न आतंकियों को पता चला, न आतंकियों पर हमला करने वालों को पता चला, न ही पाकिस्तान को पता चला।
कवच भी मोदी, प्रहार भी मोदी।
इस तरह से एक लंबी सूची है उन कार्यों का कि जो राहुल जी ने शुरू कराए और इन्होंने 5 सालों में बंद करा दिए।
दो डॉक्टर्ड वीडियोस जो प्रियंका जी ने स्वयं करवाए, एक जिसमें वो बच्चों से मोदी जी को गालियां दिलवा रही हैं, दूसरा जिसमें वो देश के प्रधानमंत्री और प्रदेश के मुख्यमंत्री को जानवर का खिताब दे रही हैं।
आरोप भी मोदी, ढाल भी मोदी।
मैं समझता हूँ सरकार को और सरकार के तमाम लोग जब ये राष्ट्रवाद पर वोट मांग रहे हैं, भारत माता की जय बिना कोई कार्यक्रम शुरू नहीं होता इनका, और जब इतना देशभक्त हैं तो कम से कम एक जवान का सामना तो करती सरकार।
ये काफी बुरी तरह से पिट गई है, वह फेल भी हो गई है। फिर इस पार्टी ने, वह खासकर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपनी चुनावी जनसभाओं में खुद अपने को पिछड़े वर्ग का बता के फिर इस चुनाव में इन्होंने जाति के आधार पर यहाँ पिछड़े वर्गों का वोट लेने का भी पूरा पूरा प्रयास किया है।
मायावती जी भी अपने को एडवोकेट लिखती थी मुख्यमंत्री बनने के पहले। अखिलेश यादव भी पढ़े लिखे होंगे और मुझे लगता है हर व्यक्ति जानता है कि प्रधानमंत्री बनने के लिए जो अंक गणित है वह कम से कम 272 सीट चाहिए।
दाव भी मोदी, चाल भी मोदी।
चाहे वो मुख्यमंत्री रहे हों, चाहे 5 वर्षों तक हमारे वह प्रधानमंत्री रहे हों, बहनों भाइयों, भारत ही नहीं बल्कि दुनिया का कोई व्यक्ति उंगली उठाकर नहीं कह सकता कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी के दामन पर कभी कोई भ्रष्टाचार की दाग लगी।
क्लियर कट मैंडेट जो है हम लोगों को अभी मिलने जा रहा है। नरेंद्र मोदी दोबारा प्रधानमंत्री नहीं बनने जा रहे हैं। और
कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेकर गुवाहाटी तक, हिंदुस्तान का चुनाव चरमोत्कर्ष पर है। हर राज्य की अपनी जरूरतें होती हैं, उन जरूरतों के हिसाब से चुनावी मुद्दों की प्राथमिकताएं होती हैं। लेकिन देश की मौजूदा तस्वीर में पूरब हो या पश्चिम, उत्तर हो या दक्षिण, हिंदी हो या बांग्ला, उड़िया हो या तेलुगु, हर तरफ बस एक ही मुद्दा है जो सबसे बड़ा है। चुनावों में रोजगार का भी मुद्दा है, राष्ट्र का भी मुद्दा है, लेकिन ये सारे मुद्दे एक नाम पर आकर रुक जाते हैं। या तो मोदी का समर्थन है या मोदी का विरोध है। यही कारण है कि 2019 के चुनाव किसी और से ज्यादा नरेंद्र मोदी के लिए अग्निपथ है।
भारत माता की।
BJP हटाओ, BJP हटाओ, बदल दो, बदल दो,
देश बचाओ, दिल्ली का सरकार बदल दो,
बदल दो, बदल दो,
दिल्ली का सरकार बदल दो।
जय हिंद।
और ये 5 साल के अंदर
भारतीय जनता पार्टी के नेता और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस देश के 50 करोड़ गरीबों के लिए जीवन कैसे जिया जाता है उसका एक नया रास्ता खोलने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने।
श्वेत पत्र में हम जनता के बीच कर रहे हैं इसी राजनीति की समीक्षा और पेश कर रहे हैं मोदी के इर्द गिर्द घूमते चुनावों की ग्राउंड रिपोर्ट। 2014 के चुनावों में भी पार्टी से ज्यादा मोदी के नाम की चर्चा थी, बात लहर की होती थी, इस बार बात अंडर करेंट की हो रही है। लेकिन फर्क है, फर्क यह है कि 2014 में नरेंद्र मोदी चैलेंजर थे, इस बार इनकम्बेंट हैं। पिछली बार विपक्ष एकजुट नहीं था जिस तरह से इस बार नजर आ रहा है। हालांकि महागठबंधन की तो हवा निकल गई, लेकिन इतना साफ है कि अगर जरूरत पड़ी तो चुनाव पूर्व न सही, चुनाव के बाद ये सारी पार्टियां एक साथ आ सकती हैं मोदी को हटाने के लिए। बंगाली अस्मिता की लड़ाई में दीदी मोदी के खिलाफ बिगुल बजा रही है। बिहारी सम्मान के संग्राम में तेजस्वी मोदी के खिलाफ ताल ठोक रहे हैं। यूपी स्वाभिमान के रण में एसपी बीएसपी के दुश्मन नंबर 1 मोदी हैं। कश्मीरियत की जंग भी मोदी के नाम पर लड़ी जा रही है। सवाल ये उठता है कि राज्य कोई भी हो, लेकिन हर लोकसभा सीट पर मोदी के नाम की लड़ाई क्यों है? क्षेत्रीय दल जो कल तक एक दूसरे के खिलाफ मुट्ठियां ताने रहते थे, आज वो हाथ मिलाने को मजबूर क्यों है? और क्या है मोदी के सामने वो चुनौतियां जो 2019 की राह में BJP की सबसे बड़ी चुनौतियां हैं?
आधे से ज्यादा चुनाव खत्म हो चुका है। क्या आप मानेंगे कि उत्तर प्रदेश की लड़ाई सबसे बड़ा संघर्ष है आपके लिए, जो तय करेगा कि आखिर में स्कोर कार्ड इस चुनाव में क्या रहे?
नहीं, स्वाभाविक रूप से उत्तर प्रदेश हमेशा ये तय करता है कि स्कोर कार्ड किस ओर जाने वाला है, मगर मैं इसको बड़ा संघर्ष नहीं मानता। हम विश्वास के साथ यूपी के चुनाव के मैदान में हैं। प्रधानमंत्री जी स्वयं यूपी से लड़ रहे हैं, काशी से लड़ रहे हैं और मुझे पूरा भरोसा है यूपी में हम 50% की लड़ाई को लड़ रहे हैं, सफल हो।
लोकतंत्र आंकड़ों का खेल है, जिसके 7 नंबर होते हैं वही 125 करोड़ जनता के भाग्य का विधाता बन जाता है। गठबंधन की गांठों को खोलिए तो आंकड़ों की गुणा भाग मिलती है। एनडीए के आत्मविश्वास का टेस्ट कीजिए तो आंकड़ों का गणित उसके पीछे निकलता है। मोदी के मुद्दा बन जाने की कहानी शुरू होती है 2014 में BJP की विजय से। BJP ने 2014 का चुनाव मोदी लहर पर सवार होकर लड़ा था। अपने दम पर 282 सीटें जीतकर बहुमत हासिल किया था। इस बहुमत को प्रचंड बहुमत कहा गया।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
BJP की जीत का कुल वोट शेयर रहा 31.3%। भारत के चुनावी इतिहास में इसे सबसे कम वोट शेयर वाली सरकार कहा गया, लेकिन इन जीती हुई सीटों में 136 सीटें ऐसी थीं जिन्हें BJP ने 50% से अधिक वोटों के अंतर से जीता था। BJP के कुल वोट शेयर ने विपक्ष के लिए एक ऐसा फॉर्मूला खोज दिया जिसके समीकरण में BJP उलझ भी सकती है, लेकिन अगर उससे पार पा गई तो जीत का इतिहास दोहरा भी सकती है। आइए हम आपको विपक्ष के आत्मविश्वास और BJP के मुश्किल वाले आंकड़े को समझने का प्रयास करते हैं। 70% जो सीटें BJP ने पिछले चुनावों में जीती थी, यानी कुल 194 सीटें, वो सीटें जिन राज्यों में जीती थी वहां पर वोट प्रतिशत क्या था BJP का, वो दिलचस्प है। ये सीटें गुजरात जहां पर BJP का वोट प्रतिशत रहा 60.11%, मध्य प्रदेश जहां पर 54.76%, राजस्थान जहां वोट प्रतिशत था 55.61%, उत्तर प्रदेश में कुछ और सहयोगी दल भी थे, यहां BJP का वोट प्रतिशत था 42.63%, महाराष्ट्र भी सहयोगी दल के साथ था 27.3% और बिहार जहां पर BJP के और भी सहयोगी थे, यहां वोट परसेंटेज था 29.86%।
मानवता का आधार पे नहीं, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे नहीं, उनके और उनके संबंध।
विपक्ष BJP के चक्रव्यूह को काटने के सारे जतन करता रहा, लेकिन जब उत्तर प्रदेश में गोरखपुर और फूलपुर लोकसभा सीटों पर उपचुनाव हुए तो BJP को सपा बसपा गठबंधन के आगे करारी हार मिली और यहां से निकला गठबंधन का धागा पूरे देश में विपक्ष को एक सूत्र में बांधने का दावा करने लगा। क्योंकि गोरखपुर सीट पर BJP को 2014 में 51.8% वोट, जबकि फूलपुर सीट पर 52.43% वोट मिले थे, लेकिन गठबंधन की ताकत के आगे BJP को पराजय का मुंह देखना पड़ा।
अमेठी रायबरेली में भी आप देखेंगे कि सपा बसपा ने अपना प्रत्याशी नहीं दिया है। कहीं सपा, कहीं बसपा, कहीं Congress, ये लोग सभी लोग जो है कहीं ना कहीं ये लोग कोई ना कोई दल किसी ना किसी जगह पर वोट कटवा की पोजीशन में है। केवल वोट काटने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, जीतने के लिए नहीं लड़ रहे हैं। तो स्वाभाविक रूप से ये तीनों लोग बोल रहे हैं, सपा भी, बसपा भी, Congress भी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी हर सीट को जीतने के लिए लड़ रही है।
गोरखपुर फूलपुर से गठबंधन का सूत्र निकला तो पश्चिम बंगाल के ब्रिगेड मैदान तक गया, लेकिन चुनाव आते आते कुछ राज्यों तक सीमित रह गया, जिसमें उत्तर प्रदेश में एसपी, बीएसपी और आरएलडी हैं, बिहार में कमोवेश Congress और आरजेडी समेत पूरा विपक्ष है, तो महाराष्ट्र में Congress एनसीपी गठबंधन बरकरार है।
उत्तर प्रदेश में BJP को कुल वोट 42.63% मिले थे, जबकि एसपी को 22.2%, बीएसपी को 19.6% और आरएलडी को 1% वोट मिले थे। इन तीनों को अगर जोड़ दिया जाए तो 42.8% बैठता है, यानी बराबर की टक्कर।
शंका के बादलों में घेरने का प्रयास हो रहा है। गठबंधन, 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 क्या है गठबंधन? मैं आपको बताना चाहता हूं, एक गठबंधन ढकोसला है, कुछ नहीं। ये सारे अपने अपने राज्य के नेता एकत्रित आए हैं। एक गठबंधन की कोई अखिल भारतीय असर नहीं है मित्रों। और ये सारे नेताओं को 2014 के चुनाव में आपने पराक्रम कर कर चुनाव के मैदान में हराया है। आज फिर से एक बार हराने का समय। एक पत्ता एक दो नहीं होता। राजनीति फिजिक्स नहीं है, राजनीति केमिस्ट्री होती है। कई बार दो पदार्थ इकट्ठा होते हैं तो तीसरा ही पदार्थ बनकर बाहर आ जाता है। एक गठबंधन करने वालों को मालूम नहीं है।
2014 में महाराष्ट्र में BJP और शिवसेना का साझा वोट शेयर 48.38% रहा था। अब Congress एनसीपी गठबंधन सामने है, जिसका सम्मिलित वोट शेयर तब 34.41% रहा था। बिहार में 2014 में आरजेडी को 20.46% वोट मिले थे, Congress और एनसीपी को 8.56 और 1.22% वोट ही मिले थे। मौजूदा गठबंधन के साथ ही हम और आरएलएसपी तब एनडीए का हिस्सा थे। जिन राज्यों में गठबंधन नहीं, वहां भी मुद्दा मोदी ही है। हर सीट पर लड़ाई मोदी को हटाने की है। गठबंधन के गणित के बीच सबसे ज्यादा असमंजस की स्थिति Congress की दिखती है। बंगाल में ममता ने भाव नहीं दिया, यूपी में एसपी बीएसपी ने।
आप एक ऐसा उम्मीदवार दिखा दीजिए मेरा जो BJP का वोट काट ले रहा है।
14 में
मैंने एक एक चुन चुन कर, आप रिसर्च करिए, मैंने किया है चुन चुन कर। मैंने ऐसे बिल्कुल सबकी सलाह से, बिल्कुल बिल्कुल, और क्यों नहीं, वही तो मेरी जिम्मेदारी है।
आपने कैंडिडेट चुने हैं, आपने पूर्व उत्तर प्रदेश या पूरे उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट चुने हैं,
मैंने यूपी के लीडरों ने सबने इकट्ठे बैठकर सलाह लेके सबकी, लेकिन हमने ऐसे ऐसे उम्मीदवार दिए हैं जिससे BJP का वोट कटेगा।
तो आप कह रहे हैं ये आपकी स्ट्रेटेजी है कि ये
एक एक बिल्कुल 100% या मेरा उम्मीदवार जीतेगा या BJP का वोट काटेगा।
तो किस तरह से ये आप समझती है आखिर में क्या होगा इस चुनाव में? नरेंद्र मोदी एक बार फिर प्रधानमंत्री बनेंगे या नहीं?
आपसे मैं दावा करती हूँ कि मुझे एक ऐसा उम्मीदवार दिखाओ Congress का जो BJP की मदद नहीं मिलेगा।
सहारनपुर में सहारनपुर।
आज तक की डेटा इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार यूपी की करीब दर्जन भर सीटों पर Congress का उम्मीदवार गठबंधन को नुकसान पहुंचा रहा है। सहारनपुर सीट से Congress के इमरान मसूद ताकतवर उम्मीदवार लग रहे हैं, लेकिन अगर वो नहीं जीते तो गठबंधन को नुकसान पहुंचा रहे हैं। बदायूं सीट पर सलीम शेरवानी गठबंधन को नुकसान पहुंचाते दिख रहे हैं। बिजनौर सीट पर Congress के नसीमुद्दीन सिद्दीकी गठबंधन के वोट कटवा बनते दिख रहे हैं। मुरादाबाद और देवरिया जैसी मुस्लिम बहुल सीटों पर Congress ने मुस्लिम कैंडिडेट उतारकर गठबंधन के लिए मुश्किल स्थिति पैदा कर दी। इसके अलावा इटावा से BJP के सांसद Congress के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, जिसकी वजह से गठबंधन के वोट कटने का अंदेशा है। बाराबंकी Congress के लिए मजबूत सीट मानी जा रही है, लेकिन अगर Congress नहीं जीती तो गठबंधन को नुकसान होना तय है। फर्रुखाबाद में अगर सलमान खुर्शीद नहीं जीते तो वो भी गठबंधन का नुकसान करेंगे। इसके अलावा संत कबीर नगर, भदोही, सीतापुर और लखीमपुर खीरी सीटों पर Congress के उम्मीदवार गठबंधन के लिए वोट कटवा की भूमिका निभा रहे हैं। गठबंधन ने आंखें तरेरी तो Congress ने अपने बयान को बदलने में देरी नहीं की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अधिकतर उपलब्धियों की कहानी यहीं से निकलती है, चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो या फिर एयर स्ट्राइक। लेकिन जो सबसे बड़ा तुरुप का इक्का साबित हो रहा है वो है चुनाव के बीचों बीच संयुक्त राष्ट्र का वो फैसला जिसमें आतंकी मसूद अजहर को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित किया गया है। हालांकि इस पर भी सियासत कम नहीं हो रही।
मैं डंके की चोट पे ये कहना चाहता हूं कि ये तो सिर्फ शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता क्या है।
हिंदुस्तान में न जाने कितनी छोटी बड़ी आतंकी घटनाओं का सूत्रधार मसूद अजहर अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित हुआ तो बात जश्न की थी, लेकिन वो सियासी मुद्दा बन गया और मुद्दा भी ऐसा कि जो प्रधानमंत्री मोदी के इर्द गिर्द आकर विस्तार लेने लगा।
सर्जिकल स्ट्राइक सरकारों में कई बार हुई है, पहले भी और होती रही है। ये पहली बार हुआ कि सर्जिकल स्ट्राइक आर्मी करती है, ये देश को राजनीतिक फायदा लेने के लिए बताया गया।
सर्जिकल स्ट्राइक्स के बारे में वो कहते हैं कि जब हम सरकार में थे तो इनविजिबल सर्जिकल स्ट्राइक्स हमने भी किए थे। वो एक अननोन इनविजिबल सर्जिकल स्ट्राइक्स थे।
विपक्ष ने सर्जिकल स्ट्राइक पर सबूत मांगे थे, एयर स्ट्राइक पर मोदी सरकार को सवालों के कटघरे में खड़ा किया था। 4 चरण के चुनाव के बाद जब मसूद अजहर को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करने की खबर आई तो विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच चुनावी छींटाकशी शुरू हो गई।
भारत की सरकार सालों से जिसकी राह देखती थी, मजहर मसूद को यूएन ने आज अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित करने का काम कर दिया।
Azhar Masood is a terrorist and the strictest of action should be taken against him. Terrorism से नेगोशिएट करके किस सरकार टेररिज्म के सामने झुककर उसको वापस किसने भेजा? Congress ने तो नहीं भेजा। तो रियलिटी है, BJP कॉम्प्रोमाइज करती है।
हिंदुस्तान ने 2009 से तकरीबन 10 साल 75 दिन तक लगातार कोशिश की कि देश के दुश्मन मसूद अजहर को वैश्विक आतंकी घोषित करा सके, लेकिन चीन के वीटो के आगे भारत बार बार बेबस था। अब जब चीन को छोड़कर अन्य देश भारत के पक्ष के साथ आ खड़े हुए तो चीन को मजबूरन वीटो हटाना ही पड़ा। BJP के राष्ट्रवाद के नारे को धार मिली, लेकिन विपक्ष ने टाइमिंग पर सवाल उठा दिए।
अब देखिए, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था, चुनाव के समय ये हो रहा है। अब ये क्या चुनावी बात है क्या है, मैं नहीं जानता।
बहरहाल, एक तरफ मसूद अजहर का मामला है, दूसरी तरफ सर्जिकल स्ट्राइक का मीटू कैंपेन, जिसमें Congress पार्टी ने अपने कार्यकाल में 6 सर्जिकल स्ट्राइक का दावा कर दिया।
हम सर्जिकल स्ट्राइक करें, अपनी पीठ को थपथपाएं और टेरर वहां का वहां रहे और हमारे कर्मी जवान मारे जाएं, तो फिर अपनी पीठ क्यों थपथपाते हो? तभी डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कभी अपनी पीठ नहीं थपथपाई।
Congress अब दावा कर रही है कि उसने तो 6-6 बार सर्जिकल स्ट्राइक की थी। पहले उपेक्षा, बाद में विरोध, और अब हमने भी किया था मी टू, मी टू।
यूपीए 2 के दौरान सेनाध्यक्ष रहे जनरल वीके सिंह ने भी इस दावे पर सवाल उठा दिए।
Congress को झूठ बोलने की आदत है। जरा मुझे बताएं कि मेरे चीफ रहते कौन सी कथित सर्जिकल स्ट्राइक की गई। मुझे पूरा विश्वास है कि अब दूसरी कहानी बुनने के लिए Congress को किन्हीं कुप्ता की सेवाएं लेनी पड़ेंगी।
Congress ने सफाई दी कि उसने पहले सर्जिकल स्ट्राइक का जिक्र इसलिए नहीं किया क्योंकि यह देश हित में नहीं होता, पर चुनाव के बीचों बीच सर्जिकल स्ट्राइक के दावे ने इतना तो साफ कर दिया कि वो राष्ट्र सुरक्षा का मुद्दा मोदी से छीनना चाहती है। देश के सबसे दिलचस्प चुनावों के विश्लेषण के लिए हम अलग अलग लोकसभा सीटों पर गए, लोगों से पूछा आपका मुद्दा क्या है। कुछ लोगों ने कहा रोजगार है, कुछ लोगों ने कहा राष्ट्र है, कुछ लोगों ने यहां तक कहा हमारा मुद्दा ही मोदी है। चुनावी पंडितों के अपने अपने आकलन हैं। जनता के मिजाज को भांप कर कोई एक राय कायम कर पाना आसान नहीं, लेकिन हमने देश के अलग अलग शहरों में जाकर जनता से ये जानने की कोशिश की कि उनके बीच वो मुद्दे क्या हैं जिनके आधार पर वो वोट देंगे।
60 साल पहले कहाँ थे? इसके पहले विकास के नाम क्यों नहीं लेते थे? आज 5 साल में बेचारा मोदी जी आए हैं गरीब घर से, उनसे विकास का काम कर रहे हैं। कितना वो झूठ मूठ के राफेल मुद्दा ला देते हैं। कोई कोई जब मन नहीं लगता तो कोई गैस वाला कोई मुद्दा ला देता है।
प्रमुख मुद्दा विकास है,
हुआ है?
अभी तक तो नहीं हुआ।
नहीं हुआ है। वाराणसी हो या पटना, कटक हो या कोलकाता, अलग अलग शहरों में अलग अलग मुद्दे हैं। किसी के लिए रोजगार मायने रखता है, किसी के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा मुद्दा है, लेकिन एक उफान भावनाओं का है जिसके सैलाब में सारे मुद्दे तिनके की तरह बहते हुए नजर आते हैं। बस एक ही मुद्दा सबसे ऊपर दिखता है। देश का दिल किसके लिए धड़क रहा है, ये जानने के लिए हमने यूपी, बिहार, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा जैसे राज्यों में सीट दर सीट, शहर दर शहर आम जनता से बात की, सांसद के बारे में उनकी राय जानने की कोशिश की और जो तस्वीर सामने आई वो बहुत ही दिलचस्प थी। अब सांसद को नंबर दीजिए जरा, सांसद को और केंद्र सरकार को, दोनों को।
8 नंबर।
8 सांसद को कि केंद्र सरकार, दोनों को?
केंद्र सरकार को 9 नंबर।
सांसद को 6 नंबर और केंद्र सरकार को 7 नंबर।
सांसद को 6 नंबर, केंद्र सरकार को 8 नंबर।
पश्चिम बंगाल और उड़ीसा ये दो वो राज्य हैं जहां की कुल 63 सीटों में से 2014 में BJP को सिर्फ 3 सीटें मिली थी। इसीलिए जब हम इन दो राज्यों में गए तो हमारे लिए उन दावों को परखना जरूरी था जो BJP के नेता लगातार करते आए हैं।
जिस प्रकार का प्रतिभाव मैं भारतीय जनता पार्टी को मिलता हुआ देखता हूं, मुझे लगता है कि इस बार बंगाल के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है।
पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में यकीनन ममता बनर्जी और नवीन पटनायक का दबदबा है, लेकिन स्थानीय स्तर पर जनता के बीच BJP से ज्यादा मोदी ने तेजी से जगह बनाई है। खासकर इन दोनों राज्यों में स्थानीय और राष्ट्रीय स्तर पर जनता के बीच बड़ा अंतर देखने को मिलता है।
सेंटर में नवीन हमारा चाहिए मोदी, यहाँ पर हमारा नवीन चाहिए।
बंगाल में टीएमसी रहेगा। सेंटर में BJP का हर जगह से लग रहा है, हर एंगल से।
2014 में जब नरेंद्र मोदी की सरकार आई थी तो अकेले भारतीय जनता पार्टी ने 52% सीटों पर कब्जा किया था, लेकिन वोट प्रतिशत BJP का रहा था 31%। इस कारण बहुत हाय तौबा मची। यहां तक कि अभी भी कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी को तो केवल देश के 31% लोग अपना प्रधानमंत्री मानते हैं। पर यह कितना सही है, बाकी सरकारों का क्या हाल रहा? तो आपको बता दें कि 2009 में जब यूपीए 2 का शासन था तब Congress पार्टी ने मात्र 29% वोट हासिल किए थे। इससे पहले 2004 में कुल यूपीए का वोट प्रतिशत मिलकर था 36%। सबसे अधिक वोट प्रतिशत जिस सरकार ने हासिल किए वो तब जब इंदिरा गांधी की हत्या के बाद सहानुभूति लहर में राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री बने थे, तब भी 49.01% वोट के साथ ही वो संसद में पहुंचे थे। वैसे भी लोकतंत्र में ये चर्चा ही बेमानी है, क्योंकि यहां पर वोटों की प्रतिशत से नहीं बल्कि सीटों की संख्या से सरकार बनती है।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी
सरकार की नीतियों की आलोचना स्वस्थ लोकतंत्र के लिए जरूरी है।
ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
विपक्ष ने 5 साल इसका निर्वहन भी खूब किया। शुरुआत सबसे कम वोट शेयर पाने वाली सरकार से हुई और फिर गाय से लेकर गंगा तक, रोटी से लेकर रोजगार तक सरकार को जमकर घेरा गया।
इस व्यक्ति में दम नहीं है, खोखलापन है। और मैं आपको बता रहा हूं, ये जो मैं स्टेज से कह रहा हूं, ये पूरा हिंदुस्तान समझ गया है कि ये जो 56 इंच की छाती वाले व्यक्ति हैं, चौकीदार हैं, इन्होंने चौकीदारी अनिल अंबानी की की, मेहुल चौकसी की की, नीरव मोदी की की, किसानों की, युवाओं की, बेरोजगारों की नहीं की। और इस चौकीदार में दम नहीं है। ये अनिल अंबानी के सामने, मेहुल चौकसी के सामने, विजय माल्या के सामने खड़ा नहीं हो पाया। इसने पूरा का पूरा हिंदुस्तान बेच दिया। यह सच्चाई है। राफेल मामले में चौकीदार ने 20,000 करोड़ रुपए चोरी किया है।
5 साल की मोदी सरकार में विपक्ष ने हर आलोचना के केंद्र में प्रधानमंत्री मोदी को रखा।
अब आप लोग सवाल,
यहां तक कि संबंधित मंत्रियों तक का जिक्र आलोचनाओं के घेरे से बाहर होता था। ऐसे में हुआ यही कि चुनावी आरोपों में सरकार की जगह प्रधानमंत्री मोदी सेंट्रल कैरेक्टर बन गए और सारी लड़ाई मुद्दों से अधिक व्यक्ति पर आधारित होती चली गई।
please take any investigation you want, please take any action you want against me. I have no problem, I have done absolutely nothing wrong. Now, please also investigate Rafale.
आज सुबह ही मैं पढ़ रहा था कि नामदार के बिजनेस पार्टनर को व्यापार में उसके सहयोगी को कैसे रक्षा सौदों में शामिल किया गया था। सरकार भी अपनी, दोस्त भी अपना और रक्षा सौदा भी बड़ा, यानी नामदार की मलाई का पूरा इंतजाम था। नामदार के साथी पर रक्षा सौदों के दौरान
बयानों पर पलटवार हुआ, नीतियों पर प्रहार हुआ। यहां तक कि पहली बार ऐसा भी हुआ कि सत्ता की लड़ाई के केंद्र में मैनिफेस्टो वर्सेस मैनिफेस्टो रहा। Congress ने BJP से पहले अपना मैनिफेस्टो जारी किया। सरकार बनने की सूरत में बात राष्ट्रद्रोह कानून की भी हुई और धारा 370 की भी। पहले से राष्ट्रवाद के रथ पर सवार BJP को यह मन मुताबिक मुद्दा मिल गया और BJP ने यहां से चुनाव प्रचार की धारा का रुख राष्ट्रीय सुरक्षा से समझौता वर्सेस राष्ट्रवाद की तरफ मोड़ दिया। पत्थरों से सीढ़ी बनाने का दावा करने वाले प्रधानमंत्री मोदी ने इसे खुद को केंद्र में रखते हुए राष्ट्र स्वाभिमान से जोड़कर प्रचार का अमोघ अस्त्र तैयार कर लिया।
देश पे जवानों पे गोलियां चलाने वालों को आजादी मिलनी चाहिए क्या? मिलनी चाहिए क्या? ऐसे लोगों को सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? ये कानून हटाना चाहते, ये उन्होंने लिखित में कहा है।
भगवा की राजनीति का रंग BJP का सबसे पसंदीदा रंग है। मोदी सरकार के 5 साल के दौरान विपक्ष ने गाय, गंगा और हिंदुत्व के मुद्दों पर BJP को बार बार कटघरे में खड़ा किया। अंतिम वर्षों के आते आते प्रमुख विपक्षी पार्टी के मुखिया Rahul gandhi का हिंदुत्व और जनेऊ की राजनीति भी खूब चर्चा में रही।
BJP has managed to convince, to persuade people that the Congress party is a Muslim party. Now, I ask, in my party, the majority, I mean the great majority, is Hindu and different, section of, but yes, there are Muslims. So I fail to understand this, branding us as a sort of Muslim party.
लेकिन सॉफ्ट हिंदुत्व वाले दांव को चूर चूर करने के लिए BJP ने ये याद दिलाना शुरू किया कि ये वही पार्टी है जिसने कभी हिंदू आतंकवाद का टर्म दिया था और साध्वी प्रज्ञा को भोपाल से दिग्विजय सिंह के खिलाफ मैदान में उतारकर बड़ा संदेश देने का प्रयास किया।
तो फिर सवाल ये उठता है कि आपकी पार्टी ने साध्वी प्रज्ञा को, एक टेरर अक्यूज्ड को सर, जो कि आतंकवाद की आरोपी हैं, उनको टिकट क्यों दिया?
मुझ पर इतने आरोप लगे थे, इतने आरोप लगे थे और ऐसा हवा बना दिया था। और आप अखबार और ऑनलाइन मीडिया वगैरह निकालोगे तो शायद लाखों पेज मोदी के खिलाफ मिलेंगे आपको। और उसके प्रभाव में अमेरिका ने मुझे वीज़ा देने से भी मना कर दिया था। लेकिन जब सच बाहर आया तो अमेरिका खुद मोदी को निमंत्रण भेजने के लिए सामने आ गया। तो ये ऐसा झूठ चलाने की इनकी एक मोडस ऑपरेंडी है। ये Congress ने एक पक्की मोडस ऑपरेंडी देखी है। इन दिनों भी वो आदत जाती नहीं है।
मैं वोटर हूँ, किसान हूँ, बेरोजगार नौजवान हूँ, रुकता नहीं झुकता नहीं।
चुनावी शोर में विकास का मुद्दा सुनाई तो देता है, लेकिन वो उतना ही सुनाई देता है जितना आरोप प्रत्यारोप के प्रचार का भोंपू सुनने की इजाजत देता है।
तुम झूठी चालें चल के, शहरों के नाम बदल के, नोटों को कचरा करके।
Congress ने सबसे गरीब परिवारों को 72,000 रुपए सालाना की योजना, 22 लाख नौकरियों को अब होगा न्याय के स्लोगन के साथ जोड़ा।
सरकार अब ऐसी आए जो सबको दे दे न्याय, न्याय हो, उन्नति हो, न्याय हो, प्रगति हो, न्याय, किसान पाए, हर नौजवान पाए, रोजगार लाए।
गरीबी पर वार 72,000।
और यह Congress पार्टी की पहली गारंटी है कि हिंदुस्तान के 20% सबसे गरीब परिवारों को हर महीने उनके बैंक अकाउंट में Congress पार्टी की सरकार डायरेक्ट पैसा डालेगी।
नमस्कार, मैं प्रियंका बोल रही हूँ। आप सबको मालूम होगा कि Congress पार्टी के नए घोषणा पत्र में एक योजना है जिसका नाम है न्याय। इस योजना के तहत हर गरीब परिवार को 72,000 रुपए सालाना मिलेंगे। और सबसे बढ़िया बात आपको मालूम है क्या है कि ये पैसे सीधे घर की महिला के खाते में जाएंगे।
सरकार अब ऐसी आए जो सबको दे दे न्याय, न्याय हो, उन्नति हो।
अब होगा न्याय का अब शब्द BJP ने पकड़ लिया और Congress को अब शब्द के मकड़ जाल में घेर कर पिछले 70 सालों का इंसाफ याद दिलाना शुरू कर दिया। BJP ने अपनी हर साल किसानों के खाते में 6000 रुपए सालाना की स्कीम को जोरदार ढंग से प्रचार का मुद्दा बना लिया।
किसान के लिए पेंशन की बात हो, खेत मजदूर के लिए पेंशन, इस एक बहुत बड़े कदम की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं ताकि वो एक एश्योर्ड जिंदगी जीने के लिए, अपने परिवार के साथ काम करने के लिए सफलता से आगे बढ़ेगा।
Congress और BJP के दावों में जनता का भरोसा किसके साथ है, ये सवाल लेकर हम जनता की अदालत में गए। वादा पूरा हो सकता है 12,000 प्रति माह का गरीबों को?
सवाल ही नहीं पैदा होता है।
आपको नहीं लग रहा है? आपको लग रहा है हो सकता है?
काला धन का पैसा वही उसी से दे,
उसे दे सकते हैं, लेकिन हाँ?
जी
दे सकते हैं कि नहीं?
ये सब केवल चुनावी वादे हैं। जब देश में कोई भी बड़ी घटना होती है तो उस समय Rahul gandhi जो होते हैं विदेशों में भ्रमण कर रहे होते हैं।
आपको ऐसा लगता है? चलिए।
नहीं, बिल्कुल नहीं लगता। कहाँ से देंगे?
12,000 महीने अच्छा स्कीम।
अखबार में पढ़ा सुबह, तो हमें लगता है ये हो सकता है काम। जी
12,000 जो आएंगे, आएंगे कहाँ से वो?
अरे 15 लाख की तरह जुमला नहीं है, जो Congress कहती है वो करती है।
निकलना हम लोगों
70,000 करोड़ का उन्होंने कर्ज माफी करा किसानों के लिए, सेंट्रल लेवल पे करा।
देश के चुनाव में जब प्रचार का सारा स्पेस राष्ट्रीय मुद्दों ने ले लिया तो क्षेत्रीय ताकतों को भी राष्ट्रीय स्तर पर आकर शक्ति प्रदर्शन करना मजबूरी बन गया। इस तरह चुनाव का सारा फोकस एक जगह पर आकर एक नारे में सिमट कर रह गया, मोदी वर्सेस ऑल। और हर मुद्दे से बड़ा मुद्दा बन गया ब्रांड मोदी का मुद्दा।
BJP का दावा है कि 5 सालों में राष्ट्रीय सुरक्षा के अलावा उसकी सबसे बड़ी उपलब्धि ये रही है कि भ्रष्टाचार का एक भी मुद्दा सामने नहीं आया है। लेकिन Congress, खासकर अध्यक्ष Rahul gandhi, ये कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से राफेल के भ्रष्टाचार को वो उजागर कर सकें और उसके जो छींटे हैं वो प्रधानमंत्री के दामन तक पहुंचे।
Rahul gandhi की लगभग हर चुनावी सभा का अंत एक ही नारे से होता है।
दिल्ली के किसी भी कोने में, महाराष्ट्र के किसी भी कोने में जब कोई कहता है चौकीदार, चौकीदार, चौकीदार,
इस नकारात्मक नारे को अपने पक्ष में मोड़ने के लिए BJP ने भी नया नारा गढ़ा। ईमानदारी के मुद्दे की रस्साकशी ऐसी चली कि सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची। सर्वोच्च अदालत के एक फैसले को Rahul gandhi ने अपनी बात पर मुहर होने का दावा कर दिया।
सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया है कि चौकीदार जी ने चोरी करवाई।
लेकिन जब BJP ने राहुल के इस वक्तव्य को कोर्ट में घसीटा तो Congress पर दांव उल्टा पड़ गया।
कोर्ट में Rahul gandhi के वकील माफी मांगने से माफी नहीं होती है। माफी का एक पूरा तरीका है जिसमें जिस व्यक्ति ने गलती की है माफी वही मांगेगा और वो भी हलफनामे पे एफिडेविट के साथ मांगेगा। और स्पष्ट है कि हमारी पिटिशन ठीक थी और इन्होंने अपराध किया है।
प्रधानमंत्री मोदी को उम्मीद है कि पिछले 5 सालों की उनकी छवि में देश की जनता एक ईमानदार चौकीदार को देखेगी। अदालत में जब फैसला होगा तब होगा, अभी तो लड़ाई केवल परसेप्शन की है और ये जनता की अदालत में। श्वेत पत्र में आज के लिए इतना ही।